ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। मुल्क में मुसलमान सबसे बड़े अक़लियती समाज के तौर पर देखा जाता है, पर अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि मुसलमान सबसे पिछड़ा समाज है, यहाँ तक कि दलित समाज से भी पिछड़ा है। मुख्तलिफ तंजीमें इदारे अपने कामों को अंजाम ज़रूर दे रहे हैं, पर इसके बावजूद समाज में गरीबी बेरोज़गारी में इजाफा ही होता जा रहा है। इल्म रोशनी है, लिहाजा मुस्लिम समाज इस रोशनी से महरूम होता दिखाई दे रहा है। ASSOCIATION OF MUSLIM PROFESSIONALS की जानिब से नियाज होटल के बैंकेट हॉल में इजलास मुनक्कद किया गया था, जिसमें मुस्लिम माशरे को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है, रोज़गार कैसे मुहैया किया जा सकता है, इल्मी मियार को किस तरह बढ़ाया जा सकता है, इस पर तबादले ख्याल किया गया। बेलगाम शहर के अहम शख्सियतों को बुलाकर EMP के अगराज़ व मकासिद बयान किए गए। उमूमन देखा जाता है कि मुस्लिम तलबाओं में अक्सर पढ़ना लिखना तो चाहते हैं, पर घर के हालात रुकावट बन जाते हैं, जिससे दसवीं तक भी न पहुंचने वाली काफ़ी तादाद होती है। कुछ लड़का या लड़कियां बारहवीं तक इल्म हासिल करते हैं, पर काबिलियत होने के बावजूद भी आगे की पढ़ाई नहीं कर पाते। EMP इल्मी मैदान में आगे बढ़ने के लिए कोशिश कर रही। हासिल इत्तला के मुताबिक तकरीबन एक लाख से भी ज़्यादा बच्चे पूरे मुल्क में EMP से मदद हासिल करके आगे बढ़ रही। EMP इल्म, रोज़गार, हुनर हर महाज पर रहबरी करने की कोशिश कर रही। EMP का क़याम 1990 में अमल में आया और इसका मरकज़ी दफ्तर बम्बई में वाक़ है। हुबली में EMP बेहतरीन खिदमात अंजाम दे रहा है। बेलगाम शहर में भी इसका क़याम अमल में आया। आज के इजलास की शुरुआत कुरान करीम की तिलावत से हुई और मेहमानों का तारुफ़ और इस्तकबाल जनाब आलम संदी और जनाब निसार बेलौडी ने किया। निज़ामत और मेहमानों का तारुफ़ इम्तियाज़ सैयद ने कराया। हुबली से आसिफ इकबाल दनवार ने EMP का तारुफ़ और अगराज़ मकासिद बयान किए। जनाब आफ्ताब अत्तार, जिनका ताल्लुक धारवाड़ से है, EMP के खदमात का ब्यौरा दिया। जनाब एम ए मोमिन ने 2021 में EMP की मनसूबाबंदी और उस पर अमल किस तरह किया जाएगा, इसकी तफसीलात बयान किए। जनाब सादिक पाशापुरी, जो बेलगाम शहर के ज़िम्मेदार हैं, बेलगाम शहर और अतराफ में EMP के कामों पर रोशनी डाली। आखिर में डॉक्टर आतिक रंगरेज़ ने हदिया तशक्कुर पेश किया। स्कूलों की बेहतरी के साथ तालीमी मियार को किस तरह बढ़ाया जाएगा, इस पर तबादला ख्याल भी किया गया, जिसमें बेलगाम शहर के मुख्तलिफ उर्दू स्कूलों के असातिज़ाओं ने शिरकत फरमाई। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।